Hey everyone, this is Chandni Dinani and I welcome you all to Magnet Brains Hindi, एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलती है स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि आप जो हैं किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक का English मीडियम का कोर्स हो या हिंदी मीडियम का कोर्स हो, कुछ भी पढ़ना चाहते हो सब कुछ मिलता है आपको मैग्नेट ब्रेन्स पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ अगर आप और भी चीज़ों की प्रेपरेशन करना चाहते हो, जैसे अगर आप स्पोकन इंग्लिश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, आपको अपनी इंग्लिश सुधारनी है, आप चाहते हो कि आपको इंग्लिश से, से you know connected एक कॉन्फिडेंस आए, तो आप स्पोकन इंग्लिश कोर्स भी पढ़ सकते हैं हमारे चैनल से, जिसकी मदद से आप अपनी अंग्रेजी भाषा यानी कि इंग्लिश पे एक जो कमांड है वो हासिल कर सकते हैं। अब ये सब कुछ भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी मैं अभी जितने भी कोर्सेज बताऊंगी एवरीथिंग मैग्नेट ब्रेन्स पे कोई भी वीडियो अपलोड होगा आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। आप अपने घर पे बैठ के 24/7 बिना किसी रुकावट के अपनी पढ़ाई जा, you know जारी रख सकते हो। और भी कोर्सेज कौन-कौन से हैं, जैसे आप एन टी एस सी ओलंपियाड के टॉपिक्स अगर देखते हैं आपको डेफिनेटली अलग-अलग टॉपिक्स का ज्ञान मिलेगा। तो अगर आप चाहो एक अपना नॉलेज बढ़ाना चाहते हो तो वो वीडियोस देख सकते हो। ऑल्सो आगे जाके कोई ना कोई आप एक गोल तो सेट कर ही चुके होंगे, वैसे नहीं भी किया है तो डेफिनेटली कोई ना कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम ज़रूर देना चाहोगे, जैसे कि आई I T J E हो गया, नीट हो गया, S S C, bank, JAP CAP, R R B या इसी तरीके के और भी एग्जाम्स, ये सब कुछ भी आप प्रिपेयर कर सकते हो मैग्नेट ब्रेन्स के चैनल से। बस हाँ, आपको एक ही चीज़ ध्यान में रखनी है कि भाई अगर आप चाहते हो कि सारे कोर्सेज जो हैं वो आपको बहुत प्रॉपरली एक ऑर्डर में मिले और आप अपना समय बचाते हुए फटाफट से क्लिक करके वीडियोस तक पहुंचे, तो कृपया करके मैग्नेट ब्रेन्स की वेबसाइट विजिट कीजिए। अब विजिट कैसे करते हैं मैग्नेट ब्रेन्स की वेबसाइट, कैसे वीडियोस को देखते हैं, क्या होता है पूरा प्रोसेस, स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगी, बट इस वीडियो के अंत में। फिलहाल के लिए बात कर सकते हैं आज की टॉपिक की। तो आज हम डिस्कस करेंगे हमारा Chapter नंबर जो 8 है mijbil the otter, उसकी summary. ठीक है, तो हमने इस Chapter का एक्सप्लेनेशन दो वीडियोस में देख लिया है। पहला वीडियो जिसमें हमने कहानी में जो पहली कहानी और दूसरी कहानी दी है उसको पढ़ा, फिर हमने दूसरा वीडियो देखा जिसमें तीसरी कहानी और चौथी कहानी जो है वो पढ़ा, राइट। अब बारी आती है इस पूरी कहानी को एक ही वीडियो में पढ़ने की, that is going to be the summary. यानी अब आपको मैं सारांश बताऊंगी, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं, क्या क्या ध्यान में रखना है, क्या सीखने को मिला इस Chapter से, सब कुछ। वैसे complete chapter revision already you know channel पे है, जिसमें मैंने आपको मैसेज और जो भी स्टोरी का संदेश है वो दे दिया है, तो अगर इन रिटर्न चाहिए तो वो पढ़ लेना। बाकी हाँ, अभी पूरा summary जो है वो पढ़ लेते हैं ताकि आपको वापस से रिविजन हो जाए कि क्या पढ़ा हमने इस पर्टिकुलर कहानी में। ठीक है, तो सबसे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर कहानी जो है उस पर पढ़ते हैं।
So Mijbil the Otter is written by Gavin Maxwell. किसने लिखी है कहानी? गेविन मैक्सवेल जो ऑथर हैं उन्होंने लिखी है। The story is about the lovely bond between Maxwell and his pet Mijbil. और ये जो कहानी है वो एक बहुत ही प्यारा सा, एक बहुत ही अनोखा सा जो एक रिश्ता है, जो बॉन्ड है वो दर्शाता है बिटवीन अ पर्सन जिसके पास एक पेट हो। तो एक पालतू जानवर और उसके मालिक के बीच जो एक प्यारा सा रिश्ता है वो बताया गया है यहाँ पर। और यहाँ मैक्सवेल जो है ऑथर और उनका जो पेट है ऑटर यानी उदबिलाव, उसके बीच का एक बॉन्ड दिखाया है। Gavin Maxwell was traveling to Basra with his friend to the Consulate General. He was going there to collect and answer the mail from Europe. Maxwell casually told his friend his desire to keep an otter as a pet. His friend told him to get one from Tigris marshes in Iraq. अब होता क्या है ना, गेविन मैक्सवेल ने बहुत ही रिसेंट में अपने डॉग को खोया है। उनके पास एक पेट डॉग था जिसकी डेथ हो गई और ये बहुत ज़्यादा बुरा फील कर रहे थे बिकॉज अब इनको ना ऐसा लग रहा था कि मतलब अब कोई भी पेट वो नहीं रख पाएंगे शायद, और स्पेसिफिकली डॉग तो नहीं पाल पाएंगे वो, क्योंकि उनको सिर्फ अपने डॉग की याद आएगी, राइट। फिर उनको ये भी लगता है कि भाई पेट की तो ज़रूरत है बिकॉज बिना पेट के लाइफ बहुत अकेली सी लगती है उनको। तो उन्हें लगा कि मैं पेट तो रखूँगा इस बार, बट मैं कोई दूसरा पेट जो है वो रखने का सोच रहा हूँ। तो अभी वो जा रहे थे कहाँ, बसरा जा रहे थे, जहाँ वो काउंसलेट जनरल जाकर यूरोप से आए हुए अपने लिए एक डाक को रिसीव करते, एक मेल को रिसीव करते और उसी का जवाब भी भेज देते, ठीक है। अब वहाँ पे इनका एक और दोस्त है वो भी आया हुआ है क्योंकि दोनों का ही मेल आने वाला था। तो ये अपने दोस्त को यूं ही बस बोल देते हैं कि मेरा मतलब इस बार मन है कि मैं एक ऑटर को एज अ पेट रखना चाहता हूँ। और जिस तरीके से ये नॉर्मली बोलते हैं वैसे इनका दोस्त भी बोल देता है कि हाँ ठीक है टिग्रिस मार्शेस से ले लो, क्योंकि वहाँ जैसे मच्छर होते हैं ना, वैसे मच्छरों की तरह कॉमनली पाए जाते हैं ऑटर्स, क्योंकि वहाँ के जो लोग हैं वो उनको पालते हैं, टेम करते हैं जो अरब्स हैं, तो तुम वहाँ से जाके एक ऑटर ला सकते हो। क्लियर? चलिए इसी को अब हिंदी में देखते हैं। mijbil the otter Gavin Maxwell द्वारा लिखा गया है। कहानी मैक्सवेल और उनके पालतू मिजबिल यानी कि जो ऑटर है, जो उदबिलाव है, के बीच के प्यारे बंधन के बारे में है। गेविन मैक्सवेल अपने मित्र के साथ महावाणिज्य दूतावास यानी काउंसलेट जनरल बसरा जा रहे थे। यह यूरोप से जो मेल आने वाला था उसे लेने और उसका जवाब देने के लिए वहां जा रहे थे। तो क्यों जा रहे थे ये? क्योंकि वहां से उनको मेल आने वाला था यूरोप से। मैक्सवेल ने लापरवाही से यानी नॉर्मली जो है यूं ही अपने दोस्त को बताया कि वह एक उदबिलाव को पालतू जानवर के रूप में रखना चाहते हैं। उनके दोस्त ने जो है उन्हें इराक से टिग्रिस दलदल से एक उदबिलाव लाने को कहा। तो उनके दोस्त भी वैसे ही बोल देते कि हाँ ठीक है, टिग्रिस मार्शेस एक जगह है, वहाँ ऑटर्स बहुत मिलते हैं, तुम वहां से एक ऑटर ले आना। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं।
His friend received the mail immediately, but Maxwell had to stay there for a few more days to receive his mail. तो इनके दोस्त का तो मेल आ गया, बट इनका मेल आया ही नहीं और इन्हें बहुत परेशान होना पड़ा है। ये रुके रहे, मेल का कोई जवाब नहीं आया, फिर टेलीफोन किया, सॉरी टेलीग्राम किया, कुछ नहीं हुआ, टेलीफोन कनेक्ट किया, बहुत मुश्किल से कनेक्ट हुआ, फाइनली जाके इनका मेल बहुत टाइम बाद आता है। तो अभी जो है एकदम से इनके दोस्त का मेल तो आ जाता है, डाक तो आ जाता है, बट इनका नहीं आता। The day he received the mail, he also saw two Arabs sitting in his accommodation and they were carrying a sack with a message. अब होता क्या है कि जिस दिन इनको मेल मिलता है ना, फाइनली बहुत मेहनत मशक्क़त के बाद इनको जाके एक मेल मिलता है और उस मेल को ये अंदर ले जाकर पढ़ने की कोशिश करते हैं। लाइक ये जाते हैं अंदर कि मैं पढ़ूंगा अपने रूम में, बट जैसे ही जाते हैं तो इनके बेडरूम में इनको क्या दिखता है, दो अरब्स जो हैं वो स्क्वाटिंग यानी नीज के बल बैठे हुए हैं और उनके पास क्या है, उनके पास एक नोट है, एक पत्र है इनके दोस्त के द्वारा, जो लेखक है उनके दोस्त के द्वारा, साथ ही साथ उनके पास एक बोरी है। The message was from his friend which said, here is your otter. और ये जो नो मैसेज है वो उनके दोस्त के थ्रू था जिसमें लिखा हुआ था ये रहा तुम्हारा ऑटर, यानी कि वो एक ऑटर लेकर इनको गए हैं। The otter was there in the sack. उस बोरी में ही वो उदबिलाव या ऑटर बंद था। Maxwell called his otter Mijbil and would often call him Midge. तो मैक्सवेल जो है अपने ऑटर या उदबिलाव को mijbil नाम दिया उन्होंने और उसे प्यार से अक्सर मिज बुलाया करते। क्लियर? चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। उनके मित्र को मेल तुरंत मिल गया, लेकिन मैक्सवेल को अपना मेल या जो डाक है प्राप्त करने के लिए कुछ और दिनों तक वहीं रहना पड़ा। जिस दिन उन्हें मेल मिला, उन्होंने अपने आवास में दो अरबों को भी देखा और वे एक संदेश और एक बोरी के साथ वहां बैठे थे। संदेश उनके दोस्त का था, किसके दोस्त का? मैक्सवेल के दोस्त का था, जिसमें कहा गया था कि यह रहा तुम्हारा उदबिलाव, ये रहा तुम्हारा ऑटर। बोरी में उदबिलाव था और मैक्सवेल अपने उदबिलाव को mijbil कहते थे और अक्सर उसे मिज भी कहते थे, यानी mijbil उन्होंने नाम रखा बट प्यार से उसको मिज बुलाया करते। क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं। Initially, Midge took a day to adapt to the new place, but slowly he started taking keen interest in his surroundings. अभी पहली बार वो ऐसी जगह पे था ऑटर, तो उसके लिए ना थोड़ा mijbil के लिए टाइम लग रहा था उसे कि वो थोड़ा अपने आप को अडाप्ट करे सिचुएशन से कि हाँ ठीक है, क्या है ये नया पर्सन है, नई जगह है, है ना। हर किसी को, हम इंसानों को भी टाइम लगता है किसी नई जगह से you know एक तरीके से उसका आदी हो जाना या उससे थोड़ा रूबरू होने में। वही चीज़ इनको हुआ कि जो मिज है उसको टाइम लग रहा था, एक दिन तो लिया उसने और वो बहुत दूर दूर रह रहा था, अलग अलग रह रहा था, बट फिर धीरे धीरे अगले दिन से वो जो है अपने आसपास के वातावरण में, चीज़ों में, जगह में बहुत गहरा दिलचस्पी, गहरी दिलचस्पी दिखाने लगा। Midge enjoyed playing with water. Midge को बहुत पसंद था पानी के साथ खेलना। For otters, water must keep moving. If the water is static, the otters get irritated.
उदबिलाव की जो भी चीज़ें हैं उसमें से एक ऑथर ने ये सीखी कि ऑटर्स को पानी हमेशा हिलता हुआ, मूव करता हुआ दिखना चाहिए, यानी उनको रुका हुआ पानी बिल्कुल नहीं पसंद। पानी अगर बह रहा है, इधर उधर ओवरफ्लो हो रहा है तो वो खुश हो जाते हैं, बट अगर पानी रुका हुआ, ठहरा हुआ इनको दिख जाता है तो ये बहुत इरिटेट हो जाते हैं। Midge enjoyed playing in water and had also learned to open the bathroom tap on its own. Also Midge को पानी में खेलना बहुत पसंद था, वो खुद ही चला जाता बाथटब में, बहुत बढ़िया खेलता रहता। और अक्सर उसने तो ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग बात थी कि उसने खुद ही खुद ही बाथरूम का टैप खोलना भी सीख लिया था। उसने एक बार देखा ऑथर को और फिर उसने जैसे तैसे टैप को घुमाने लगता और कभी-कभी अगर सही डायरेक्शन में घूम जाता तो पूरा पानी आता। Midge played a lot of games. Even Midge बहुत सारे गेम्स भी खेलता था। His favourite was juggling and Midge like to play with marbles. उसका फेवरेट गेम हुआ होता, होता था जगलिंग, यानी कि एक, हाँ, यू नो, एक साथ सारी चीज़ों को बैलेंस करना, और उसमें भी जगलिंग उसको मार्बल्स यानी जो कंचे होते हैं उसके साथ करने में बहुत मजा आता। क्लियर? चलिए तो फटाफट से देखते हैं इसका हिंदी। शुरुआत में मिज को नई जगह के अनुकूल होने में एक दिन लगा, लेकिन धीरे-धीरे वह अपने परिवेश में गहरी दिलचस्पी लेने लगा। मिज को पानी से खेलने में मजा आता था। उदबिलाव के लिए पानी चलते रहना चाहिए या पानी बहते रहना चाहिए। यदि पानी स्थिर है तो उदबिलाव चिढ़ जाते हैं। मिज को पानी में खेलने में मजा आता था और उसने खुद ही बाथरूम का नल खोलना भी सीख लिया था। मिज ने बहुत सारे खेल खेले। उसका पसंदीदा खेल एक साथ कई चीजें संभालने का खेल था। मिज को कंचों से खेलना भी बेहद पसंद था। तो उसे जगलिंग, और वो जगलिंग अगर कंचों के साथ हो तो वो भी बहुत पसंद थी। तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, जिससे आप ये Chapter को अपने दिमाग में रिविजन के तौर पर यू नो कर पाओगे। लाइक अगर आपको लास्ट मोमेंट पे कुछ रिवाइज करना है तो आप ये Video देखकर पूरा Chapter एक बार में रिवाइज कर सकते हो। क्लियर? ओके, चलिए अगला देखते हैं क्या होता है भाई स्टोरी में। Maxwell was scared of the thought of transporting Midge to England and Camusfeana. British Airlines did not allow animals, so Maxwell had to book a flight that allowed Midge to travel with him. अभी ये लोग बसरा में रह रहे थे, ठीक है, बट इनको जाना था कहाँ, अपनी जगह कैमसफियना। तो पहले ये लंदन जाते हैं, फिर उसके बाद ये कैमसफियना जाते हैं। तो जब भी मैक्सवेल सोचते ना कि भाई मुझे मिज के साथ ट्रैवल करना है, मिज को लेके जाना है इतनी दूर, तो उनको बहुत डर लगता, ऑब्वियसली बिकॉज वो एक एनिमल है, राइट। तो उन्होंने ब्रिटिश एयरलाइंस चेक किया जो उनको डायरेक्ट ले जाता इंग्लैंड, बट दिक्कत ये हो गई कि उनकी पॉलिसी के हिसाब से वो जानवरों को अलाउ ही नहीं करते हैं फ्लाइट में, तो उन्होंने तो मना कर दिया। तो इस चक्कर में मैक्सवेल को दो फ्लाइट्स बुक करनी पड़ी, एक जो उनको जो है पेरिस लेके जाती, he booked a flight to Paris, और फिर वहां से ही कहाँ जाते हैं London, and then to London, ठीक है। तो इन्होंने एक फ्लाइट बुक की जो पेरिस लेके जाती इनको, फिर पेरिस से एक और फ्लाइट बुक की जो इनको लंदन छोड़ देती। The new airline insisted that Midge should be packed in a box, और इस एयरलाइन ने बोला कि आपको मिज को एक स्पेसिफाइड जो भी मेजरमेंट्स हैं उतने का डब्बा बना के उस डब्बे में उसको बंद करके लाना है, ठीक है। Maxwell had a box made and one hour before the flight put Midge inside and left for a hurried meal. तो ठीक है, अब क्या कर सकते हैं, एयरलाइन का पॉलिसी है, इनको लेकर तो जाना था ऑटर को, अगर मना कर देते कि मैं बॉक्स में नहीं लेके जाऊंगा तो डेफिनेटली वो भी मना करते इनको कि आप फ्लाइट में नहीं आ सकते, तो फिर ये करते क्या, इनको जाना तो था। तो इन्होंने डिसाइड किया ठीक है, उतने उतने का उन्होंने बॉक्स बनवा लिया जितने मेजरमेंट्स थे, और उस बॉक्स में निकलने के एक घंटे पहले ही उन्होंने मिज को बंद कर दिया। अब ये उन्होंने इस, इस यू नो थिंकिंग से या इस इंटेंशन से किया उन्होंने कि मिज को आदत हो जाए डब्बे की, उस बॉक्स की, क्योंकि उसको अगर एकदम से डाल के वो फ्लाइट में बिठाता तो शायद वो परेशान हो जाता। तो वो एक घंटा पहले उसको बंद करके खाना खाने के लिए जल्दी से निकल जाता है, क्योंकि उनको लगता है कि उसको थोड़ी आदत हो जाए इस बॉक्स की। क्लियर? चलिए हिंदी में पढ़ते हैं इसी को। मैक्सवेल मिज को इंग्लैंड और केमिस्फियरा ले जाने के विचार से डर गए थे। ब्रिटिश एयरलाइंस ने जानवरों की अनुमति नहीं दी थी, इसीलिए मैक्सवेल को एक फ्लाइट बुक करनी पड़ी जिससे मिज उनके साथ यात्रा कर सके। उन्होंने पेरिस और फिर लंदन के लिए एक फ्लाइट बुक की। नई एयरलाइंस ने जोर देकर कहा कि मिज को एक डिब्बे में लाया जाए। मैक्सवेल ने एक डिब्बा बनवाया और उड़ान से एक घंटे पहले मिज को उसके अंदर रखा और जल्दी जल्दी भोजन करने के लिए निकल पड़े। अब ये तो चले गए, मिज के लिए बहुत नई जगह, भैया डब्बे में बंद कर दिया इतनी सी स्पेस में, तो फिर उसका रिएक्शन अलग होता है और फिर वो सब चीज़ें देखकर क्या करना पड़ता है, बॉक्स फाइनली ओपन ही करना पड़ता है किसको, ऑथर को, right. Okay. When he returned, he saw that there was no sound from the box and blood had trickled and dried. तो जब वो खाना वाना खा के वापस आते हैं ना, तो वो हैरान हो जाते हैं, शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि उस डब्बे से आवाज़ ही नहीं आ रही थी। तो ये डर गए थे, कोई भी डर जाएगा। और पूरे डब्बे के आसपास जो कोने हैं ना, उससे ब्लड बहकर सूख चुका था। तो ये डर गए कि पक्का कुछ तो गड़बड़ है। He opened the box and saw that Midge was exhausted. जैसे ही उन्होंने डब्बा खोला, फॉर्चुनेटली मिज जिंदा था, बट उसकी कंडीशन खराब थी क्योंकि वो अपने आप को बाहर निकालने के लिए हाथ पैर मार रहा था, तो वहाँ जो भी बॉक्स की शार्प एजेस थी ना, उससे उसको कट लग गए थे और उससे खून बह रहा था। तो मिज पूरा थक चुका था उस बॉक्स में, क्योंकि उसको लगा कि मैं इतना ज़्यादा कर रहा हूँ बट बाहर तो निकल नहीं पा रहा हूँ, इसीलिए उसको बहुत ज़्यादा यू नो खून वून बहकर और थक गया था वो, और अब उसने गिव अप सॉर्ट ऑफ कर दिया था। He was already late for the airport and reached there a few minutes before the flight took off. अब होता क्या है, जैसे ही ऑथर देखते हैं ना उसकी कंडीशन, तो डेफिनेटली बॉक्स के जितने भी कॉर्नर्स थे जिससे उसको लग सकती थी तो वो हटा देते हैं, फिर ऑटर को बिठाते हैं उस बॉक्स में, कार में रखते हैं, फटाफट से निकलते हैं, क्योंकि उनके पास बहुत कम समय था इतनी दूर एयरपोर्ट तक पहुंचने के लिए। जैसे तैसे ड्राइवर ने गाड़ी बहुत ही भयंकर तरीके से एक बुलेट की तरह उन्होंने चलाई और ये एयरपोर्ट तो पहुंचे, बट ये बहुत लेट हो चुके थे, फ्लाइट बस निकलने वाली थी, और इसीलिए जितने भी एयरपोर्ट के ऑफिशियल्स थे इतने फ्रस्ट्रेट हो गए थे, इतने गुस्से में थे, बट ठीक है उनको अपने पैसेंजर को पहुंचाना तो था। फाइनली ये अपनी फ्लाइट तक पहुंच जाते हैं।
Maxwell explained the entire incident to an air hostess. She advised him to keep his pet on his lap. Maxwell was happy as he opened the box. Midge leaped out and disappeared in the flight. अब हुआ क्या कि जैसे ही मैक्सवेल पहुंचे ना फ्लाइट के अंदर, तो उन्होंने जो भी एयर होस्टेस थी डेफिनेटली वो बैठे, उनकी फ्रंट सीट थी और मिज को उन्होंने रखा और उन्होंने बेल रिंग की ताकि एयर होस्टेस आए और उनको प-, मतलब जो भी खाना वाना रखवाना है वो रखवा सके। एयर होस्टेस आई, उन्होंने एक बॉक्स में जो भी पैकेज था जिसमें फिश थी mijbil के लिए वो दी और बोला कि इसको ठंडी जगह पे रख दो। और उन्होंने जो भी इंसिडेंट हुआ ना वो उस एयर होस्टेस को उन्होंने शेयर किया ताकि उसको अपने विश्वास में ले सके और फिर वो you know पता रहे उसको कि भाई ऐसी ऐसी कंडीशन है। अब वो एयर होस्टेस बहुत अच्छी थी तो वो उनको सजेस्ट करती है कि डेफिनेटली आप अपने पेट को पैर पे तो नहीं लैप पे रखना पसंद करोगे, अपने पैरों पे रखकर, अ, नहीं जाना चाहेंगे, आप अपने घुटनों पे रखकर बैठकर, अ, उसको लेकर जाना चाहेंगे। तो मैक्सवेल खुश हो जाते हैं कितनी अच्छी एयर होस्टेस है और उसकी बात मानकर वो mijbil को, अ, अपने पैरों पे रख, मतलब अपने लैप पे बिठाने के लिए बॉक्स खोलते हैं। जैसे ही वो बॉक्स खोलते हैं मिज एकदम से निकलता है स्पीड से और फ्लाइट में नीचे कहीं पे भाग जाता है और गायब हो जाता है, मतलब वो कहाँ गया किसी को नहीं पता। Clear? The co-passengers panicked when they saw Midge on the flight. The air hostess helped Maxwell to find Midge. She took it and handed it to Maxwell. अब होता क्या है कि जैसे ही पैसेंजर्स देखते हैं कि भैया एक जानवर है फ्लाइट में, ये डर जाते हैं, सब डर के मारे चिल्लाने लगते हैं, बहुत ज़्यादा शोर शराबा होता है फ्लाइट में। एक लेडी अपनी सीट पे खड़ी हो जाती है, रैट रैट चिल्लाने लगती है और ऐसी कंडीशन क्रिएट हो जाती है, बहुत ही कियोटिक कंडीशन होती है। अब मैक्सवेल डेफिनेटली अपने मिज को ढूंढने की कोशिश करते हैं, उनको मिज दिखता है एक वाइट टर्बन्ड इंडियन मैन के पास, बट जैसे ही वो उसको पकड़ने जाते हैं वो तो नहीं आता पकड़ में, बट इनका मुंह पूरा कड़ी में चला जाता है। जैसे तैसे एयर होस्टेस उनको बोलती है सर आप अपनी सीट पे वापस जाइए, मैं मिज को ढूंढकर आपके पास लाती हूँ। वो फाइनली मिज को ढूंढ लेती हैं और मैक्सवेल को दे देती हैं। क्लियर? चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं। सो, जब वह वापस लौटे तो उन्होंने देखा कि डिब्बे से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी और खून बहकर सूख गया था। उन्होंने डिब्बा खोला और देखा कि मिज थक गया था। उन्हें हवाई अड्डे के लिए पहले ही देर हो चुकी थी और उड़ान भरने से कुछ मिनट पहले वे वहां फाइनली पहुंच गए। मैक्सवेल ने एक एयर होस्टेस को पूरी घटना के बारे में बताया। उसने उन्हें अपने पालतू जानवर को अपनी गोद में रखने की सलाह दी, क्योंकि कोई भी अपने पालतू जानवर को पैरों पे रखकर ले जाना पसंद नहीं करेगा, उनको लगेगा कि भाई मेरे साथ बैठा रहे। तो वो समझती थी, तो उन्होंने बोला कि ठीक है, आप जो है अपनी गोद में उसको रखकर बैठ जाइए। मैक्सवेल खुश थे और जैसे ही उन्होंने डिब्बा खोला, मिज बाहर कूद गया और हवाई जहाज में गायब हो गया। मिज को हवाई जहाज में देखकर सहयात्री घबरा गए। कोई भी घबरा जाएगा कि एक जानवर है फ्लाइट में। एयर होस्टेस ने मैक्सवेल को मिज को खोजने में मदद की, उन्होंने उसे लिया और मैक्सवेल को सौंप दिया। फाइनली मिज उनको मिल गया था। Clear? Okay. Midge and Maxwell lived in London for a month and Midge used to play for hours. Finally London पहुंच गए और लंदन में करीबन एक महीने तक ये रुके थे और वहां मिज बहुत ज़्यादा खेलता था, बहुत उसको मस्ती आती थी, क्या करेगा वो, तो बहुत घंटों तक वो गेम्स खेलता रहता था।
Midge developed a game with the broken suitcase of the author. Midge intelligent था, कैसे प्रूव कर सकते हो? क्योंकि मिज जो है उसने एक गेम इन्वेंट किया था जो कि एक टूटे हुए सूटकेस से था, मिलता जुलता था। लाइक एक जो ऑथर है उनके पास एक टूटा सा सूटकेस था जो उनकी एक यात्रा के दौरान डैमेज हो गया था। उस सूटकेस को देखकर उसने अपना खुद का ही एक गेम इन्वेंट कर लिया था जो डेफिनेटली उसके इंटेलिजेंस का प्रूफ है। The suitcase had become damaged and the lid remained at a slope when closed. तो जो वो सूटकेस था उसका ऐसा था कि जब उसको बंद करो ना तो उसका जो ऊपर का लिड है, जो ढक्कन है, कवरिंग है, वो अच्छे से बंद ना होकर एक टेढ़े ऐसे टेढ़े में बंद हो जाती, स्लोप था, एक एंगल पे वो खुला रहता। Midge would keep a ball on the high end and wait for the ball to come down the length. अब मिज क्या करता, वो बॉल लेता और ऐसे स्लोप है ना तो सबसे ऊपरी सतह पे वो पॉइंट पे रख देता बॉल को, और फिर वो धीरे से छुपके से आता और यहाँ वेट करता कि बॉल उससे धीरे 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 लुढ़क कर नीचे आएगी। He would grab the ball and then again place it on the high end. आता एकदम से उस बॉल को झपट्टे से एकदम से सरप्राइज जैसे हो कि अरे मैंने तुम्हें पकड़ लिया, वैसे बॉल को पकड़ता फिर जाता फिर हाई एंड पे रखता। तो बहुत ही क्यूट सा गेम था ये ऑटर के लिए जो उसने खुद ही इन्वेंट किया था। और ये देखकर डेफिनेटली ऑथर बहुत शॉक्ड थे। पहले भी वो शॉक्ड हुए थे जब उन्होंने देखा कि उसने न-, नल खोल लिया, पानी आ रहा है उसमें से, और वो चीज़ देखकर भी वो खुश हुए थे कि मिज डेफिनेटली इंटेलिजेंट है। साथ ही साथ ये इंसिडेंट देखकर भी प्रूफ होता है कि वो कितना ज़्यादा इंटेलिजेंट है। Maxwell often looked Midge for a walk and often took Midge for a walk, and the people of London made wild guesses about the otter. According to some, Midge was a baby seal, beaver, squirrel, hippo, etc. The weirdest response was from a laborer who was digging a hole. He asked Maxwell, Here, mister, what is that supposed to be? अब होता क्या है कि लंदन में ऑटर्स होते नहीं है, ठीक है, तो लंडनर्स के लिए ये पता करना कि ये ऑटर है बहुत ना के बराबर एक्सपेक्टेड था। तो ऑथर इसमें शौक नहीं थे, उनको लगता था कि मेरे लिए नॉर्मल है कि हाँ उनको नहीं पता कि ऑटर क्या है। बट जिस तरीके के वो गेसेस करते, जिस तरीके के जानवरों के बारे में वो बोलते कि हाँ ये वो जानवर है वो जानवर है, वो ऑथर को बहुत अजीब लगता। जैसे कुछ लोग बोलते कि ये बेबी सील है, कोई बोलता बेवर है, कोई बोलता स्क्विरल है, मतलब जिनसे कोई लेना देना नहीं। इवन बोला हिप्पो है, एक डॉग शो के बाद किसी ने बोला कि ये तो हिप्पोपोटामस जैसा दिखता है जो कहीं से कहीं तक नहीं दिखता, राइट। तो ऑथर को बहुत अजीब लगता। बट ऑथर के हिसाब से आज तक का सबसे अजीब क्वेश्चन अगर किसी ने पूछा था वो था एक लेबरर जो वहां पे गड्ढा खोद रहा था और उसने दूर से जैसे ऑथर को देखा तो उनको पास आने का वेट किया। जैसे ही वो आए तो उनको अजीब तरीके से देखकर बोलते हैं कि हे मिस्टर, ये होना क्या चाहिए। मतलब ये भी नहीं कि ये ऐसा जानवर होना चाहिए, उनका ऐसा था कि ये है क्या, मतलब इसको क्या होना चाहिए। और ये रिस्पॉन्स ऑथर के हिसाब से सबसे अजीब था। क्लियर? चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं। मिज और मैक्सवेल एक महीने तक लंदन में रहे और मिज घंटों खेलते थे। मिज ने लेखक के टूटे सूटकेस के साथ एक गेम विकसित किया।
सूटकेस क्षतिग्रस्त हो गया था, डैमेज हो गया था और ढक्कन बंद होने पर ढलान पर रह जाता था। मिज एक गेंद को सबसे उच्च छोर पर यानी सबसे हाई एंड पर रखते और गेंद का नीचे आने के लिए इंतजार करता था। वह गेंद को पकड़ लेता और फिर उसे उच्च छोर पर रख देता। तो वो ये इस तरीके से गेम खेलता, आधे घंटे तक तो वो बिजी रहता इस गेम में और ये देखकर बहुत खुश होते थे ऑथर कि इसको कितना ज़्यादा दिमाग है। साथ ही साथ इसने ये भी देखा था कि इसमें कुछ कंपल्सिव हैबिट्स जो है वो डेवलप हो गई थी। What are compulsive habits? ऐसी आदतें जिन्हें you know ignore करना या जिन्हें रोक पाना बहुत मुश्किल होता है। तो ये ऑटर क्या करता, ये एक इनके uh, घर के सामने एक वन स्टोरी स्कूल था, मतलब एक फ्लोर का स्कूल था, उसके सामने एक वॉल बनी हुई थी, मतलब बहुत ऊंची दीवार नहीं थी, एक छोटी सी दीवार बनी हुई थी। इस दीवार पे ऑटर खड़ा हो जाता, कूद के जाता, पर कब? जब ये घर से वॉक के लिए निकलते ना तब नहीं करता ये अपना टाइम वेस्ट, जब ये वापस घर की तरफ आते तब ये दीवार पे खड़ा हो जाता, इधर से उधर भागता रहता भागता रहता, जिसकी वजह से वहाँ के स्टूडेंट्स और टीचर्स बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट होते थे, उनका ध्यान बहुत ज़्यादा भटकता था। तो ये भी चीज़ ऑथर ने बताई है। तो ये जो मिज है वो बहुत ही ज़्यादा मस्तीखोर था, उसको मज़े वज़े करना, फन करना बहुत पसंद आता था और ये कुछ उसके एग्जाम्पल्स हैं। साथ ही साथ मैक्सवेल अक्सर मिज को टहलाने ले जाते थे और लंदन के लोग उदबिलाव के बारे में अजीब अनुमान लगाते थे। कुछ के अनुसार मिज एक बेबी सील, बीवर, गिलहरी, दरियाई घोड़ा आदि था। सबसे अजीब प्रतिक्रिया एक मजबूर की, एक मजदूर की थी, मजबूर की नहीं, मजदूर की थी, और जो एक गड्ढा खोद रहा था। उसने मैक्सवेल से पूछा, यहाँ मिस्टर यह क्या होना चाहिए? और इस तरीके से आपका Chapter एंड होता है। तो ये summary है, बहुत सारी चीजें हैं वैसे, डिटेल एक्सप्लेनेशन प्लीज मिस मत करना, कंप्लीट Chapter रिवीजन मिस मत करना। बट हाँ, अगर आपको लगता है आपको सब कुछ याद है बट मेन मेन पॉइंट थोड़े ध्यान में रखना है, तो ये summary का वीडियो आप देख सकते हो। क्लियर हो गया? ओके। सो इस तरीके से हम आ चुके हैं आज के टॉपिक के एंड पे, यानी हमने देख ली है summary of chapter 8 mijbil the otter. I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। बट अब फटाफट से मैं आपको वेबसाइट के बारे में बता देती हूँ ताकि आप जो हैं बाकी के कोर्सेज, बाकी के वीडियोस भी बहुत आसानी से देख सकें। तो देखिए, आपको अगर वेबसाइट पे विजिट करना है उसके लिए आपको बस गूगल पे जाके टाइप करना है मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम और वहाँ जाकर आप अपने जो भी कोर्स को पढ़ना चाहते हैं उस पर जाके क्लिक कर सकते हैं। सपोज मान लेते हैं आपको English मीडियम का कोई टॉपिक पढ़ना है तो आप क्लिक कीजिए English मीडियम पे, आपके सामने सारी क्लासेस आएंगी, उस क्लास पे क्लिक कीजिए जिसका भी आपको सब्जेक्ट देखना है। सपोज आपको क्लास 10th का कोई टॉपिक पढ़ना है, ठीक है, English मीडियम के अंतर्गत, तो आप क्लिक कर दीजिए और यही प्रोसेस आप बाकी के कोर्सेज में भी फॉलो करने वाले हैं। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने सारे विषय आएंगे, जो भी विषय आपको पढ़ना हो, इतनी सारी लिस्ट है, आगे बढ़ेंगे तो और आपके पास लिस्ट आएगी, आपको जो पढ़ना है आप वो चूज कर सकते हैं एंड उसके वीडियोस आपको मिल जाएंगे। तो इस तरीके से कुछ कोर्सेज हैं एंड एवरीथिंग। सपोज आपको English पढ़ना है तो आपने क्लिक किया काय पे, 10th English पे, फर्स्ट फ्लाइट यानी पहली बुक पे। जैसे ही क्लिक करते हो आपके सामने आते हैं बहुत सारे चैप्टर्स और आप क्लिक करते हैं एक Chapter पे जिसका वीडियो आपको देखना है। सपोज आपको देखना है कोई भी यूनिट, जैसे फर्स्ट यूनिट पे अगर हम क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो भी वीडियो है लेटर टू गॉड जैसे, वो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो इतना आसान होता है वीडियोस तक पहुंचना, बस मैग्नेट ब्रेन्स की वेबसाइट पे जाके आपको करना होता है क्लिक क्लिक और इस तरीके से आपके वीडियोस आपके सामने मौजूद होते हैं जिससे आप अपनी अपनी पढ़ाई कर सकते हो। डन, ओके।
सो, इस तरीके से हम आ चुके हैं आज के वीडियो के अंत में। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। आई होप आप जानते हैं कि mijbil the otter क्या है, ऑटर क्या होता है, मिजबिल कौन है, क्यों टाइटल दिया है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बट कितना क्लियर हुआ है वो तो तभी पता चलेगा जब आप अगले वीडियो में जितने भी एनसीईआरटी क्वेश्चंस हैं उनके सोल्यूशन समझ पाएंगे। तो चलिए अब हम मिलेंगे बहुत जल्द अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक खुद का सबका ध्यान रखिए। Thank you so much for watching. Bye.